ओके, वेलकम बैक. पिछली वीडियो में हमने देखा था हीट ट्रीटमेंट Process होती क्या है। आज हम लोग बात करते हैं कि हीट ट्रीटमेंट Process कौन-कौन सी होती है और कैसे हम लोग उसको एग्जीक्यूट करते हैं। ठीक है, तो काफ़ी सारे बच्चों का एक और क्वेरी था कि सर बुक कौन सी प्रेफर करना है इसके लिए आ, या और हम लोग क्या नोट्स लें। तो बुक कौन सी प्रेफर करना है तो उसकी मैंने लिंक आपके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दी है, आप चाहें तो वो बुक आप बाय कर सकते हैं और वो एज ए रेफरेंस बुक आप यूज कर सकते हैं। चलिए आइए, तो बेसिकली हीट ट्रीटमेंट Process चार पांच टाइप की होती है। पहली आपकी होती है annealing, दूसरा होता है नॉर्मलाइजिंग, तीसरा होता है हार्डनिंग, चौथा होता है आपका टेम्परिंग और पांचवा आपका होता है केस हार्डनिंग। और केस हार्डनिंग के अंदर केस कार्बोराइजिंग, नाइट्राइडिंग, साइनाइडिंग और फ्लेम हार्डनिंग। तो ये डिफरेंट डिफरेंट टाइप के हीट ट्रीटमेंट Process होते हैं। आज के इस वीडियो में हम लोग डिटेल में बात करेंगे annealing क्या होता है, क्योंकि बहुत ज़्यादा यूज़ में आता है annealing कारखानों के अंदर और बहुत इसके फ़ायदे हैं। हम लोग काफ़ी सारे मटेरियल्स का, का आ, बहुत अच्छे से ट्रीटमेंट कर सकते हैं, बहुत सारे उसके ड्रॉबैक्स दूर कर सकते हैं annealing के माध्यम से। तो आइए हम लोग देखते हैं। तो अगर हम annealing की अगर बात करते हैं तो हम लोग annealing को चार भागों में डिवाइड कर सकते हैं। पहला होता है हमारा process annealing, दूसरा होता है हमारा full annealing, तीसरा हमारा होता है spherodise annealing और चौथा होता है डिफ्यूजन annealing. तो ये डिफरेंट डिफरेंट टाइप के हीट ट्रीटमेंट Process हैं। ऐसा कुछ नाम से आपको लग रहा होगा यार ये क्या चीज़ें हैं, लेकिन बहुत आसान है, बहुत सिंपल है कि इनमें ओनली टेम्परेचर रेंज का डिफरेंस है कि किसी में हम लोग कहाँ पर हीट कर रहे हैं, किसी में हम लोग कहीं और हीट कर रहे हैं। ठीक है, ओके नाउ process annealing से हम लोग स्टार्ट करते हैं। तो process annealing होता क्या है, तो uh, कुछ चीज़ें हैं जो आपको याद रखना है हर हीट ट्रीटमेंट Process के अंदर जो सेम होगी। पहली बात तो ये कि हीट ट्रीटमेंट हम लोग जनरली लो कार्बन स्टील और मीडियम कार्बन स्टील का करते हैं। हमेशा हम लोग किसका करते हैं, लो कार्बन स्टील या मीडियम कार्बन स्टील का। लो कार्बन स्टील और मीडियम कार्बन स्टील का हम लोग हीट ट्रीटमेंट करते हैं। और बेसिकली 99% टाइम हम लोग हीट ट्रीटमेंट जो करते हैं वो यूटेक्टोइड पॉइंट के आसपास करते हैं। तो जो आपको यहाँ डायग्राम दिख रहा है, आपने आयरन कार्बन डायग्राम में डायग्राम देखा होगा, तो यहाँ पर ये जो पॉइंट है वो यूटेक्टोइड पॉइंट आपको दिखता था और यहाँ पर यूटेक्टोइड पॉइंट पर कार्बन का परसेंट 0.81 था। अगर आपने आयरन कार्बन डायग्राम नहीं देखा है वीडियो तो वो देख के आप ज़रूर देखें। वहाँ पर आप अगर मैं उसका एक छोटा सा क्रॉस सेक्शन अगर उठा लेता हूँ, यहाँ पर आप देख सकते हैं, तो ये मेरा यूटेक्टोइड पॉइंट मैंने लिया है और इसके आसपास ही हमेशा क्या होगा, हीट ट्रीटमेंट होगा, क्योंकि आप जानते हैं इसके 0.8 से इधर आपका लो कार्बन स्टील है, 0.8 से आसपास आपका मीडियम कार्बन स्टील है। तो हमेशा मीडियम कार्बन स्टील्स के अंदर ही हम लोग क्या करते हैं, हीट ट्रीटमेंट करते हैं। तो इसमें दो चीज़ें आपको बहुत इंपॉर्टेंट याद रखना है। वो पहला ये है कि ये जो हमारा है इसको मैं बोलता हूँ lower critical point, L C T, lower critical point. और ये जो मेरी लाइन है पूरी, ये वाली जो मेरी लाइन है, ये मेरा जो पूरा है क्या है, लोअर क्रिटिकल पॉइंट है। और ये जो मेरा है ये पूरा क्या है, मेरा Upper critical point, upper critical point, ठीक है, upper critical point, upper critical point. तो अब ये अपर क्रिटिकल पॉइंट और लोअर क्रिटिकल पॉइंट क्या होते हैं, तो देखिए <clears throat> आप जानते हैं आयरन का मेल्टिंग पॉइंट आपका पंद्रह सौ तिहत्तर डिग्री सी है। मेल्टिंग पॉइंट ऑफ आयरन जो है पंद्रह सौ तिहत्तर डिग्री सी है। तो हमेशा हमारा मेल्टिंग पॉइंट का जो आधा होता है, मतलब टी क्रिटिकल जो होता है हमारा, वो क्या होता है, T melting upon two, melting point का आधा। या हम लोग इसको रिक्रिस्टलाइजेशन टेम्परेचर भी बोलते हैं, टी रिक्रिस्टलाइजेशन मतलब टी मीन पॉइंट या टी क्रिटिकल या टी रिक्रिस्टलाइजेशन एक ऐसा पॉइंट है, रिक्रिस्टलाइजेशन इज द पॉइंट वहाँ जहाँ पर आपके जो एटॉम्स थे उसका रीअरेंजमेंट स्टार्ट हो जाता है, उसके एटॉम्स में चेंज आना स्टार्ट हो जाते हैं। क्योंकि सपोज आपको आपका ये आपका एक मटेरियल था, अब इसके अंदर काफ़ी सारे एटॉम्स थे तो वो सभी काफ़ी अच्छे से जमे हुए हैं, अभी अच्छी इनके अंदर बॉन्डिंग है। लेकिन अगर आपको उनकी बॉन्डिंग को डिस्टर्ब करना है, आपको नए ग्रेन बनाना है, तो आप लोग क्या करोगे, उसको एक सर्टेन टेम्परेचर आप गर्म करोगे, गर्म करोगे, जब तक आप गर्म करोगे जब तक कि उसके मॉलिक्यूल्स पुराने टूट के नया एक क्रिस्टलाइन अरेंजमेंट ना हो जाए। तो ये कब होगा, वो हमेशा क्रिटिकल पॉइंट के आसपास होता है। तो क्रिटिकल पॉइंट ऐसा पॉइंट है जहाँ पर एटॉमिक मॉलिक्यूल्स में चेंज आना स्टार्ट हो जाता है। तो लोअर क्रिटिकल पॉइंट्स के आसपास क्या होता है कि उसके मॉलिक्यूल्स में चेंज आना स्टार्ट हो जाता है और अपर क्रिटिकल पॉइंट तक जाते जाते उसके मॉलिक्यूल्स में पूरा चेंज आ जाता है। तो अपर, लोअर क्रिटिकल पॉइंट और अपर क्रिटिकल पॉइंट आपको क्लियर हुआ होगा। तो अब जितने भी मैं Process पढ़ूंगा, तो अगर मैं वहाँ पर बोलता हूँ कि यहाँ पर मैं लोअर क्रिटिकल पॉइंट के नीचे हीटिंग कर रहा हूँ, तो आप समझ जाएंगे कि यार सात सौ तेईस से नीचे कूलिंग, हीटिंग हो रही है। अगर मैं बोलता हूँ मैं लोअर क्रिटिकल पॉइंट के ऊपर कर रहा हूँ, तो आप समझ जाएंगे कि यार सात सौ तेईस के ऊपर हीटिंग हो रही है। अगर मैं बोलता हूँ कि मैं लो अपर क्रिटिकल पॉइंट के ऊपर कर रहा हूँ, तो आप समझ जाएंगे कि यार इस लाइन के ऊपर हो रही है और इस लाइन के नीचे हो रही है। अगर मैं बोलता हूँ कम हो रहा है तो, तो ये दोनों टर्म आपको अच्छे से पता होना चाहिए, ठीक है। तो अब बात करते हैं हम लोग process annealing की, कि यहाँ पर हम लोग किस रेट से और कहाँ पर हीट करेंगे। तो सबसे पहले बात, process annealing हम लोग क्यों करते हैं, ठीक है। तो एक और चीज़ उससे पहले बताना चाहूँगा आपको कि देखिए आप यहाँ आयरन कार्बन डाइऑक्साइड आपने पढ़ा था, तो ये पूरा आपका था क्या था, फेराइट प्लस सीमेंटाइट, ठीक है, फेराइट प्लस सीमेंटाइट था। तो आ, हम लोग क्या करते हैं, सबसे पहले जो हमारा नॉर्मल स्ट्रक्चर रहता है, फेज रहता है, उसको ऑस्टेनाइट में कन्वर्ट करते हैं। आप जानते हैं इसके ऊपर पूरा क्या है, ऑस्टेनाइट है, है ना, कि जो आपका जो मटेरियल था वो फुल्ली ऑस्टेनाइट में कन्वर्ट हो चुका है। मतलब यहाँ पर जो है मेरा स्टेबल ऑस्टेनाइट है, यहाँ पर जो है ऑस्टेनाइट मेरा वो अनस्टेबल ऑस्टेनाइट होता है, ठीक है। तो लोअर क्रिटिकल पॉइंट के आसपास मेरा ऑस्टेनाइट अनस्टेबल होता है और अपर क्रिटिकल के ऊपर मेरा जो ऑस्टेनाइट होगा वो पूरा प्योर, एक बहुत ज़्यादा आपका जो लोहा है वो नर्म हो जाएगा, आयरन आपका नर्म हो जाएगा और आप फिर उसके एटॉम्स में रीअरेंजमेंट काफ़ी आसान से कर सकते हैं। तो अगर आपको ज़रूरत पड़ती है कि आपको उसके मॉलिक्यूल्स को पूरा ही रीग्रेन साइज बनाना है तो आप लोग उसको अपर क्रिटिकल के ऊपर गर्म कर दें। अगर आपको लगता है कि यार मैं थोड़ा सा चेंजेस उसमें करना है या उसकी स्ट्रेसेस ही रिमूव करना है तो आप उसको लोअर क्रिटिकल पॉइंट के आसपास भी कर सकते हैं। तो क्या क्या फ़ायदे process annealing के? तो देखिए पहला फ़ायदा तो ये है कि आप क्या क्या कर सकते हैं, जो भी आपकी इंटरनल स्ट्रेस है उसको रिमूव कर सकते हो। इंटरनल स्ट्रेसेस को आप क्या कर सकते हो, रिमूव कर सकते हो यहाँ पर। उसके बाद डक्टिलिटी इंक्रीज कर सकती है, डक्टिलिटी कैन बी इंक्रीज्ड। और तीसरा हमारा जो रहेगा वो ये है कि ग्रेन को रिफाइन हम लोग कर सकते हैं, जो ग्रेन थी उसको रिफ्रेम कर सकते हैं या रिफाइन कर सकते हैं, मतलब ग्रेन्स को वापस से हम लोग बना सकते हैं। अब process annealing में होता क्या है, हम लोग उसको करते कैसे हैं, तो देखिए होता क्या है कि आप लोग क्या करेंगे, आपके स्पेसिमेन को लेंगे, उसकी हीटिंग करेंगे, स्पेसिमेन को आपने हीट किया, उसके बाद उसको शॉकिंग करेंगे, लेकिन किस टेम्परेचर तक, अब कितना हमको हीट करना है, तो process annealing के अंदर हमेशा हम लोग लोअर क्रिटिकल के नीचे ही क्या करते हैं, हीटिंग करते हैं। अगर आप यहाँ देखें तो हम लोग क्या करते हैं कि लोअर क्रिटिकल पॉइंट के नीचे जो हीटिंग होती है हमेशा वो होती है process annealing के अंदर। मतलब यहाँ पर हम लोग फुल्ली ऑस्टेनाइट में कन्वर्ट नहीं कर रहे हैं। तो ऐसा हम लोग कहाँ करेंगे, तो process annealing कहाँ हम लोग करेंगे, जहाँ पर कोल्ड वर्किंग होती है, जहाँ पर कोल्ड वर्किंग होती हो, ठीक है। कोल्ड वर्किंग के कारण क्या होता है कि उसके अंदर स्ट्रेसेस जनरेट हो जाती है। अब कोल्ड वर्किंग क्या होता है कि सपोज कोई यहाँ रोलर है, ठीक है, ये ये आपके रोलर यहाँ पर लगे हुए हैं, आपने आपका मटेरियल इसमें गया और रोलर रोलिंग के कारण क्या हुआ, इसकी साइज छोटी हो गई, ठीक है। तो अब इसके मॉलिक्यूल्स क्या हो गए, अब रोल हुआ तो इस कोल्ड वर्किंग के कारण क्या हुआ कि जितना भी इलोंगेट हुआ है, प्लास्टिक डिफॉर्मेशन हुआ है, उसके कारण इसके जो एटम्स हैं वो साइज अपनी साइज चेंज कर चुके हैं। तो अब साइज चेंज कर चुके हैं, इनके अंदर स्ट्रेसेस आ चुकी है। अब अगर हम अगेन इसकी कोल्ड वर्किंग करेंगे तो क्या हो जाएगा, ये ब्रेक हो जाएगा। तो हमको जैसे वायर बनते हैं, वायर ड्राइंग होती है, तो वायर में आठ एम एम का वायर है, फिर उसको छः एम एम में कन्वर्ट किया, फिर फोर एम एम, फिर टू एम एम। तो वहाँ पर अगेन क्या करना पड़ता है हमको, एक स्टेप के बाद में उसको हीट करना पड़ता है। और वहाँ पर हम लोग कौन सी Process करते हैं, process annealing. Process annealing हम कहाँ करते हैं, जहाँ पर हमको कोल्ड वर्किंग के कारण मटेरियल्स के अंदर डिसलोकेशंस इंटरप्ट हो जाती है या इंटरनल स्ट्रेसेस आ जाती है, तो उन सबको रिमूव करने के लिए हम लोग क्या करते हैं, 50 to 60 degree below lower critical temperature हम लोग क्या करेंगे, हीट करेंगे यहाँ तक। और उसके बाद जब आप हीट करोगे और उसके बाद अगेन कोल्ड वर्किंग करोगे तो स्मूथली आपको जो डिग्रेडेशन चाहिए, अमाउंट में जो रिडक्शन चाहिए थिकनेस में, वो आपको मिल जाएगा। तो मेटल वर्किंग, वायर मेकिंग जहाँ पर भी होता है, मेटल वर्किंग और वायर मेकिंग, ठीक है, मेटल वर्किंग मेटल वर्किंग और वायर मेकिंग, इन इंडस्ट्रीज़ के अंदर हम लोग इन बनाने के लिए हम लोग process annealing करते हैं। आई होप आपको process annealing क्लियर हुआ हो गया होगा। अब हम लोग बात करते हैं जो हमारा अगला है, तो दूसरा जो Process है annealing का वो है मेरा कौन सा है, full annealing. तो full annealing में हम लोग क्या करते हैं, बेसिकली हम लोग अपर क्रिटिकल के ऊपर उसको गर्म करते हैं। अपर क्रिटिकल पॉइंट मतलब आपका ये हुआ, तो इसके अबव अगर आप किसी भी चीज़ को गर्म करते हैं तो वो आपका क्या होता है, full annealing. ठीक है, full annealing का रीज़न है, ये था आपका process annealing. एक बहुत इंपॉर्टेंट बात है जो मैं मिस कर गया, वो ये है कि जब भी हम लोग annealing process करते हैं तो उसको हीट करने के बाद उसको कुछ समय तक गर्म रखेंगे, उसके बाद जो उसकी कूलिंग करेंगे वो हमेशा फर्नेस कूलिंग करेंगे। कोई सी भी अगर annealing process हो वहाँ पर क्या होगा, फर्नेस कूलिंग होगी। फर्नेस कूलिंग हम लोग करते हैं हमेशा किसके अंदर, annealing process के अंदर। और furnace cooling is the slowest cooling. ठीक है, यहाँ पर क्या होगा, स्लोवेस्ट कूलिंग होती है फर्नेस के अंदर। Furnace cooling is the slowest cooling. तो सबसे, क्योंकि फर्नेस कूलिंग मतलब क्या हुआ, देखिए आपने क्या किया, किसी भी सब्सटेंस को आपने गर्म किया आ, किसी फर्नेस के अंदर। सपोज ये कोई आपकी फर्नेस है, भट्टी है देसी भाषा में आप बोलो तो, तो आपने इसको गर्म किया मान लो हज़ार डिग्री तक। उसके बाद आपने क्या किया, जब फर्नेस तो आपने बंद कर दी, लेकिन इस स्पेसिमेन को यहाँ से नहीं निकाला, इसमें ही रहने दिया। अब जब आप इसमें ही रहने दोगे तो फर्नेस बंद करने के बाद भी क्या रहेगा कि आपकी फर्नेस तो अभी भी गर्म है, तो जो कूल होगा ये आपका मटेरियल बहुत धीरे धीरे बहुत स्लो कूलिंग होगी। तो annealing के अंदर बहुत स्लो कूलिंग होती है। annealing में सबसे ज़्यादा समय लगता है किसी भी चीज़ को कूल होने में। तो कूलिंग जो होगी किसी भी annealing process में वो आपकी कौन सी होगी, फर्नेस कूलिंग होगी। ओके, full annealing में अब क्या करेंगे हम लोग, अपर क्रिटिकल पॉइंट से ऊपर उसको गर्म करेंगे। अब full annealing क्यों करते हैं हम लोग, तो full annealing हम लोग इसीलिए करते हैं क्योंकि अगर मान लो हमने कोई किसी Process के थ्रू कोई चीज़ डेवलप की है तो उसके अंदर क्या हो जाता है कि उसमें हार्डनेस उसकी इतनी बढ़ जाती है, कई बार वो ब्रिटलनेस उसमें आ जाती है, तो उसके कारण हम लोग उसकी मशीनिंग नहीं कर सकते, तो और मशीनिंग नहीं कर पाते हैं। लेकिन हम तो चाहते हैं अगर आपने कास्टिंग किया तो आपको मशीनिंग तो उसमें करना ही पड़ेगी, ग्राइंड करना पड़ेगा, कुछ होल करना है मान लो, कुछ कट लगाना है, तो आपको वहाँ पर मशीनिंग तो करनी होती है। तो ऐसी जगह जहाँ आपको मशीनिंग करना पड़े बट आप मशीनिंग नहीं कर पा रहे हैं क्योंकि उसके अंदर इतनी डक्टिलिटी नहीं है, तो हम लोग full annealing करेंगे। full annealing के अंदर हम लोग क्या करते हैं, स्पेसिमेन को आ, गर्म करेंगे एक एलिवेटेड टेम्परेचर तक, कहाँ तक, अपर क्रिटिकल पॉइंट से ऊपर तक हम लोग, अब मतलब जहाँ पर आपका जो ऑस्टेनाइट है वो स्टेबल ऑस्टेनाइट में कन्वर्ट हो जाएगा, उसके बाद उसको कुछ समय तक वहाँ रखेंगे, उसके बाद उसकी फर्नेस कूलिंग हम करेंगे, आ, तो आपको आ, उसकी डक्टिलिटी बढ़ जाएगी। मतलब मशीनेबिलिटी बढ़ाने के लिए बेसिकली हम बात करें तो मेन मकसद क्या है full annealing का, तो मशीनेबिलिटी इंक्रीज करने के लिए हम लोग annealing, full annealing करेंगे।
ठीक है। मशीनिंग, साथ ही साथ उसकी इंटरनल, इंटरनल स्ट्रेसेस रिमूव करने के लिए, इंटरनल स्ट्रेसेस रिमूव करने के लिए, इंटरनल स्ट्रेसेस रिमूव करने के लिए भी हम लोग क्या करेंगे, annealing करेंगे। तो full annealing के दो फायदे हैं। एक तो मेन फायदा हमारा ये है कि हम लोग क्या कर सकते हैं, उसकी मशीनेबिलिटी बढ़ा सकते हैं। क्योंकि कैसे बढ़ेगी, देखिए आप लोग काम कैसे होगा, जैसे कोई आपका सब्सटेंस है ये, ठीक है, इसके भी अगर मान लो ये हार्ड है, तो annealing से क्या होगा, जैसे आप इसको गर्म करोगे 900 डिग्री के आसपास, तो जो भी इसके एटॉम्स थे वो थोड़ा सा लूज होंगे, बॉन्डिंग उसकी लूज होगी और एटॉम्स को वापस से समय मिलेगा कि वो एक प्रॉपर वे में जमे। और जब आप जब आप उसकी कूल कर रहे हैं तो आप जान रहे हैं कि आप फर्नेस कूलिंग कर रहे हैं, मतलब एटॉम्स के बाद बहुत समय है कि एक वो क्रिस्टलाइन फॉर्म में कन्वर्ट हो सकते हैं। तो जब भी मुझे किसी मटेरियल की डक्टिलिटी बढ़ाना है, मुझे स्ट्रेसेस रिलीव करना है, मुझे ग्रेन साइज को अरेंज करना है, तो मैं आंखें बंद करके मैं क्या करूँगा, annealing process में जा सकता हूँ। ठीक है, थर्ड Process हम लोग पढ़ते हैं अब लोग, वो हम लोग पढ़ेंगे। ओके, सो जो हमारा तीसरा Process है annealing का वो है हमारा स्पेरोडाइजिंग annealing. Sperodising annealing क्या होता है, देखिए आपने अभी तक देख लिया अपर क्रिटिकल पॉइंट के आपने ऊपर अगर हीट गर्म किया था तो हमने बोला था उसको full annealing, मतलब फुल हीट कर रहे हैं। लोअर क्रिटिकल पॉइंट के नीचे किया था तो वो था process annealing, और वो आप देखिए अगर तो लो कार्बन स्टील से लेकर मीडियम कार्बन स्टील तक हम लोग वो हीट कर पा रहे थे। लेकिन जो स्पेरोडाइजिंग annealing होगा यहाँ पर हम लोग क्या कर सकते हैं, only eutectic point, eutectoid point के आसपास अपर क्रिटिकल लोअर और लोअर क्रिटिकल, लोअर क्रिटिकल पॉइंट से 30 डिग्री ऊपर या 30 डिग्री नीचे तक ही क्या करते हैं, किसी भी चीज़ को गर्म करते हैं और उसके बाद उसको ठंडा करते हैं फर्नेस में, तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, स्पेरोडाइजिंग। तो स्पेरोडाइजिंग का तरीका ये है कि आप क्या करें, हीट करेंगे, हीट करेंगे, ठीक है। अब करते स्पेरोडाइजिंग का काम में आती है, हमको क्या करना है, मशीनेबिलिटी इंप्रूव करना है, मशीनेबिलिटी इंप्रूव अगर करना है और अगर उसके अंदर कार्बाइड जमा हुआ है, आप देखिए कि यार वो थोड़ा बिटल टाइप का हो गया है, उसके अंदर कार्बाइड जम गया है, ठीक है। तो स्पेरोडाइजिंग में क्या होता है कि हम लोग गर्म करते हैं उसको एक सर्टेन टेम्परेचर तक, मान लो 723 तक हमने इसको गर्म किया किसी पॉइंट को, और 723 पर जब गर्म करते हैं तो इसके अंदर जो कार्बाइड था, जो कार्बाइड था, कार्बाइड क्या है बेसिकली, कार्बन और आयरन जब एक साथ ज़्यादा मिल जाते हैं तो कार्बाइड बना देते हैं, तो कार्बाइड काफ़ी हार्ड हो जाता है और उसके कारण हम लोग क्या करते हैं, मशीनिंग नहीं कर पाते हैं। हम चाहते हैं कि मशीनिंग भी कर पाएँ और थोड़ी स्ट्रेंथ बनी रहे, तो हम क्या चाहेंगे उस कार्बाइड को छोटे छोटे भागों में तोड़ दें। तो स्पेरोडाइजिंग का मतलब ये है कि इस annealing, स्पेरोडाइजिंग annealing के थ्रू क्या होता है कि जो आपका कार्बाइड है जो बना हुआ है वो छोटे छोटे स्फेयर में कन्वर्ट टूट जाते हैं। जो कार्बाइड है वो डिफ्यूज हो जाता है छोटे छोटे स्फेयर के अंदर, जिसके कारण उसकी स्ट्रेंथ बढ़ जाती है।
और डक्टिलिटी भी बढ़ जाती है, लेकिन जो उसकी ब्रिटलिटी थी वो ख़त्म होकर थोड़ा सा इसके अंदर टफनेस आ जाती है, ठीक है। तो उस कारण हम लोग क्या करते हैं, उस Process को हम लोग बोलते हैं स्पेरोडाइजिंग Annealing. अब जो चौथी Process होगी, ओके, सो जो हमारा फोर्थ जो annealing process है that is diffusion annealing. अब Diffusion Annealing क्या होगा है, डिफ्यूजन आप नाम से समझ सकते हैं कि कुछ ना कुछ यहाँ पर डिफ्यूज होने वाला है, ठीक है। तो ये हम लोग कहाँ पर करते हैं, तो बेसिकली जब हेवी कास्टिंग्स बनती हैं, आप लोग अगर देखें तो हेवी कास्टिंग्स जब बनाते हैं हम लोग, बड़ी बड़ी कास्टिंग्स होती है और या बड़े बड़े इंगोट होते हैं। इंगोट मतलब ये होता है कि जो रो आपका कास्टिंग है या रो कोई बंच है आपका मटेरियल का, तो हेवी इंगोट्स आप अगर हेवी कास्टिंग जब आप बनाते हैं, जब हेवी कास्टिंग बनाते हैं तो उसके अंदर बहुत ज़्यादा चांसेस होते हैं, क्योंकि अगर मान लो आप बहुत बड़ी एक कास्टिंग बना रहे हैं तो बहुत ज़्यादा चांसेस हैं कि उसके अंदर इनहोमोजेनिटी हो जाएगी, और इनहोमोजेनिटी के कारण क्या होगा कि उसके पार्टिकल्स एक होमोजीनियस वे में नहीं हो पाएंगे, अनहोमोजीनियस वे में रहेंगे, और उसके कारण उसके ब्रेक होने के चांसेस, उसके अंदर डिफेक्ट काफ़ी ज़्यादा आ जाते हैं। तो हम चाहते हैं कि उन डिफेक्ट्स को, उस इनहोमोजेनिटी को हटाएं, तो उसके लिए हम लोग क्या करते हैं, Diffusion process annealing करते हैं। तो Diffusion process annealing में क्या होगा, अब तक हम लोग देखें आप इस टेम्परेचर में हम लोग स्पेरोडाइजिंग करते थे, इसके नीचे हम लोग process annealing, इसके ऊपर full annealing. अब अगर हम अपर क्रिटिकल पॉइंट के भी बहुत ऊपर, मतलब करीबन 1100 से 1200 डिग्री तक किसी को गर्म करें, मतलब इतने डिग्री टेम्परेचर तक हम लोग जाएंगे, मतलब उसकी पूरी मॉलिक्यूल स्ट्रक्चर्स को हम लोग वापस से रिफ्रेम करने वाले हैं। तो हम 1100 से 1200 डिग्री टेम्परेचर तक अगर गर्म करते हैं और इस पर उसको कुछ समय तक रखते हैं, उसके बाद जब फर्नेस कूलिंग करते हैं तो उस टाइप के Process को, उस टाइप के annealing process को बोलता हूँ मैं Diffusion Annealing. तो इसके अंदर क्या होगा, इस ये 1100-1200 तक जाएगा तो आपका जो ऑस्टेनाइट है वो फुल्ली आपका स्टेबल हो जाएगा और हज़ार तक ही स्टेबल हो जाता है। हालांकि हम तो 1100-1200 पर जा रहे हैं, तो बेसिकली जितना भी उसके अंदर मॉलिक्यूल्स थे वो प्रॉपरली वापस अरेंज होंगे, बहुत अच्छे से अरेंज होंगे, और उसके कारण उसका जो केमिकल इम्बैलेंस है, जो केमिकल इम्बैलेंस है, कहीं पे कार्बन ज़्यादा आ गया, कहीं पे आयरन ज़्यादा आ गया, कहीं पे मतलब एक होमोजीनियस नहीं रहेगा, ठीक है। तो वो केमिकल बैलेंस हो जाएगा, जो इम्बैलेंस प्रॉपर हो जाएगा, केमिकल इम्बैलेंस सही हो जाएगा आपका। उसके बाद जो है आपका जो सेकंड जो है वो हमारा क्या है, जो इनहोमोजीनिटी थी, इनहोमोजीनिटी जो थी वो भी ख़त्म हो जाएगी और आपका मिक्सचर पूरा क्या हो जाएगा, एक होमोजीनियस वे में का, काम करेगा। और जो आपका कास्टिंग हार्ड हो गई थी और ब्रिटल हो गई थी वो भी क्या होगा, ब्रिटलनेस भी आपकी क्या हो जाएगी, ख़त्म हो जाएगी और उसके अंदर टफनेस बढ़ जाएगी। तो इसी जगह यहाँ पर हमको ये चीज़ें में प्रॉब्लम आती है, जहाँ पर केमिकल इनबैलेंस हो, जहाँ पर इनहोमोजेनिटी नहीं हो, जहाँ पर हाँ मेरा मुझे ब्रिटलनेस मिल जाती है, तो उसको वापस से Ductile बनाने के लिए, उसको वापस से उन सभी कमियों को दूर करने के लिए जो Process करते हैं वो डिफ्यूजन annealing process करते हैं। अब हो सकता है कि आपको थोड़ा सा कन्फ्यूजन हो सर ये Process में सभी में काम तो वही हो रहा है, हीटिंग कर रहे हैं, कूलिंग कर रहे हैं, फर्नेस में कूल कर रहे हैं, या Process में सब आप बोल रहे हो डक्टिलिटी बढ़ा रहे हैं। तो देखिए सब में बेसिकली दो या तीन काम तो सब करेंगे। डक्टिलिटी हर annealing process बताएगी। हो सकता है किसी एग्जाम में आपको डायरेक्ट annealing पूछ लें कि annealing क्या करती है, तो आप बोलो डक्टिलिटी बढ़ाएगी, स्ट्रेस रिलीव करेगी। अगर आपको कोई डिटेल में पूछता है कि process annealing का क्या मतलब है, या what is the difference between process annealing and full annealing, या what is the difference, what is the what are the temperature range of all these annealings, तो वहाँ पर आप लोग इनको डिटेल में बता सकते हैं। अदरवाइज अगर कॉमन पूछते हैं तो आप बोल सकते हो कि डक्टिलिटी बढ़ाएगी, स्ट्रेसेस को रिलीव करेंगे, और उसके अलावा उसकी टफनेस बढ़ाएंगे, और ये कुछ कॉमन पॉइंट्स हैं आप हर annealing process में बता सकते हो। I hope आपको चीज़ समझ में आई होगी। इसमें अगर कोई डाउट आ रहा है आपको तो आप मुझे इसमें कमेंट कर सकते हैं या क्लास में पूछ सकते हैं। तो ये था हमारा annealing process का वीडियो। अगले लेक्चर में, अगला लेक्चर बहुत इंपॉर्टेंट है, अगले लेक्चर में हम बात करेंगे नॉर्मलाइजिंग और हार्डनिंग और टेम्परिंग के बारे में। जो बची हुई Process जो है ट्रीटमेंट की हम लोग अगले लेक्चर में कवर करेंगे। तो बी अटेंटिव और ये लेक्चर क्लियर कर लें, अगला लेक्चर जरूर देखें। Thank you so much.